आप सभी का स्वागत करते हैं Maa Ki Rasoi में। तो आज मैं बताने जा रही हूँ आपको कि सर्दियों में मलाई से घी कैसे निकालें, वो भी पाँच मिनट के अंदर, बिना किसी मशीन के और बिना किसी दूसरे बर्तन को ख़राब किए। जिस बर्तन में हमने मलाई रखी है, उसी बर्तन में हम घी निकाल करके तैयार कर लेंगे। तो सर्दियों में घी बहुत ही मुश्किल से निकलता है मलाई से, लेकिन जिस ट्रिक से मैं आपको बताऊँगी उससे बहुत ही आसानी से निकल आएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको मलाई को लेना है और इसको एक तरफ़ रख देते हैं मलाई को। तो किसी बर्तन में हम पानी उबाल लेते हैं। पानी थोड़ा सा हमें ज़्यादा लेना है और उसको अच्छी तरह से उबाल लेना है। तो फिर उसके ऊपर एक प्लेट रख देंगे। प्लेट के ऊपर मलाई को रख देंगे और जब तक पानी ठंडा हो रहा है तब तक मलाई को रखा रहने देंगे। तो मलाई को मैं फ्रीज़र में स्टोर करके रखती हूँ, जिससे कि मलाई के अंदर स्मेल ना आए और इससे हम मावा वगैरह कुछ बना सकें। तो फ्रीज़र में रखने के बाद जब मुझे अगर कल मलाई चलानी है तो मैं आज इसको निकाल करके फ्रिज में रख लूँगी, तो जिससे कि मलाई मेल्ट हो जाए। और मेल्ट होने के बाद इसको बाहर निकाल लेंगे फ्रिज से और उसे पानी के ऊपर रख देंगे। अगर आप लोगों के यहाँ दूध आता है तो जब आप दूध उबालो तो दूध के ऊपर, मलाई के ऊपर आप लोग दूध को रख सकते हो, तो इससे आपको गर्म पानी के ऊपर भी रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए, जितनी देर में मैंने आपको दिखाया है उतनी ही देर में मेरी मलाई से घी निकल आया है। तो मुझे इसमें पाँच मिनट भी नहीं लगे हैं, करीब मेरा दो से तीन मिनट के अंदर ही घी निकल करके तैयार हो गया है और ना ही कोई दूसरा बर्तन ख़राब हुआ है। जब हम मशीन से भी अगर घी निकालते हैं तो हमारे काफ़ी बर्तन ख़राब हो जाते हैं, ऊपर से मशीन को साफ़ करो अलग, वो अलग। तो हमें लगता है इससे तो हाथ से ही मलाई निकाल लो वो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन जब हम हाथ से मलाई निकालने चलते हैं तो बहुत टाइम लग जाता है, तो काफ़ी परेशानियाँ होती हैं हमें। लेकिन इस ट्रिक से आप अगर घी निकालोगे तो आपका घी बहुत ही आसानी से निकल आएगा, आपको लगेगा ही नहीं बार बार कि आज हमें घी बनाना है, मलाई से घी बनाना है। तो देखिए, घी बन करके तैयार हो गया है और इससे जो दूध और मावा निकलेगा उससे भी हम मिठाइयाँ बना सकते हैं। सर्दियों का सीज़न है, इन दिनों गाजर का हलवा बहुत बनता है, तो आप गाजर का हलवा भी बना सकते हो इससे, और वो भी बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाएगा, क्योंकि इससे आप मावा बना लोगे और बस चुटकियों में गाजर का हलवा बन करके तैयार हो जाएगा, और वो भी बिना किसी खर्चे के। वैसे तो आपको मार्केट से मावा बना मंगाना पड़ता है अगर आप गाजर का हलवा बनाते हो तो, या घर पे मावा बनाओ, अलग से दूध खरीद कर लाओ, और इससे बिना किसी खर्चे के आराम से बन जाएगा और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट हलवा बनेगा, क्योंकि जो घर का मावा है वो बहुत ही अच्छा होता है। तो देखिए, दूध हमारा एकदम अलग हो गया है इससे और हमारा बटर निकल आया है। तो इसके बाद हम इससे गोले बना बना के तैयार कर लेंगे और किसी दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे, और ना ही कोई बर्तन ख़राब हुए, एक ही चम्मच से हमने इसको चला लिया है और जिस बर्तन में मलाई रखी थी उसी बर्तन में मलाई हमारी चल गई है।
अगर आप लोगों को ये मेरा तरीका पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और आप भी इस तरह से निकाल कर देखिएगा, आपका घी कितनी जल्दी निकल कर के तैयार हो जाता है। और इससे आपका घी भी पूरा निकल आता है। जब आप लोग मलाई के अंदर गर्म पानी डालते हो तो उससे आपका जो घी है वो मेल्ट हो जाता है और काफ़ी घी हमारा दूध के अंदर ही रह जाता है। तो इस तरह अगर आप लोग मलाई से घी निकालोगे तो आपका घी भी ज़्यादा निकलेगा। तो देखिए अभी हमने सारा बटर निकाल लिया है और इसको एक कढ़ाई में गरम करने के लिए रख दिया है और लगातार इसको जला, चलाते हुए गरम कर लेंगे जिससे कि नीचे जले नहीं। और आप लोग देखिएगा इससे घी भी कितना बन करके तैयार होगा। और जब हम पानी डाल देते हैं तो हमारा जो दूध है वो भी बढ़ जाता है। फिर उससे हम अगर मावा वगैरह बनाएँ तो काफ़ी टाइम लगेगा उसको जलाने में। तो इसमें बिल्कुल मैंने एक बूंद भी पानी नहीं डाला था मलाई के अंदर, बिल्कुल बिना पानी के ही चलाया था मलाई को। तो देखिए इसको लगातार चलाते हुए गर्म कर लेंगे। तो अभी देखिए हमारा घी बनने पर आ गया है। तो इसको थोड़ी देर और चलाएँगे। लेकिन आप लोगों को एक बात ज़रूर याद रखनी है कि जैसे आपको कल मलाई बनानी है तो आप उसमें आज ही फ्रेश मलाई डालोगे, कल आपको फ्रेश मलाई नहीं डालनी है। अगर आप जिस दिन उससे घी बना रहे हो उसी दिन अगर फ्रेश मलाई डाल दोगे तो आपको घी निकालने में दिक्कत होगी, आपकी मलाई के अंदर चिकनाहट आ जाएगी और फिर उससे आपका घी नहीं बन पाएगा। तो इसलिए आप लोग ये चीज़ याद रखिएगा कि आपको एक दिन पहले तक मलाई डालनी है बस उसके अंदर, जिस दिन निकालना है घी उस दिन मलाई नहीं डालनी है। तो देखिए इसको लगातार चलाते हुए हमने गरम कर लिया है और हमारा घी बन करके तैयार हो गया है। तो अब हम इसको छलनी से छान लेंगे। और आप लोग देख सकते हैं घी इसमें अच्छी तरह से निकल आया है। अगर आप लोग इसमें गर्म पानी डाल देते तो इतना घी नहीं निकलता। तो इसमें जो मावा निकलेगा वो भी कम निकलेगा क्योंकि इसके अंदर वेस्टेज कम था। तो इसके अंदर बटर ही बटर रह गया था। तो देखिए अभी थोड़ा ठंडा हो गया है घी हमारा। तो इसको हम छान लेते हैं छलनी से। तो देखिए हमारा घी कितनी आसानी से बन करके तैयार हो गया है। तो देखिए अभी हमने इसको छान लिया है और आप लोग देख सकते हैं घी कितनी अच्छी तरह से निकल आया है। तो आप भी इस तरह से बनाइएगा। अगली बार आप जब भी घी गरम करेंगे तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी घी गरम करने में। बहुत ही जल्दी आपका घी बन करके तैयार हो जाएगा इस तरीके से। तो आगे फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।